Good morning children. Let's start lesson 1 The Fox and the Crocodile. Is it good to share? What kind of things do you like to share? और आप अपना सामान किसके साथ शेयर करना चाहते हैं? आइए देखते हैं इस लेसन में क्या है।
बहुत साल पहले एक बुद्धिमान लोमड़ी और उसका विश्वसनीय दोस्त मगरमच्छ रहते थे। खाना ढूंढना तो हमेशा से ही कठिन काम था, इसलिए एक दिन उन्होंने यह निश्चय किया कि वे अपना खाना खुद उगाएँगे। पहले उन्होंने कुछ चावल उगाए तो मगरमच्छ ने पूछा, हम चावल को कैसे बांटेंगे? इस पर लोमड़ी ने कहा, जो ज़मीन के अंदर उगा हुआ है वो तुम्हारा और जो ऊपर का हिस्सा है मैं लूँगा। जब वे पौधे खींच रहे थे तो मगरमच्छ ने देखा कि केवल जड़ ज़मीन के अंदर उग रही थी, टेस्टी चावल ग्राउंड के ऊपर उग रहा था। चतुर लोमड़ी हंसी और सारा चावल खा ली। अगले दिन उन्होंने आलू उगाने का निश्चय किया। जब फसल काटने का समय आया तो मगरमच्छ ने कहा, इस समय मैं ऊपर का हिस्सा लूँगा। उन्होंने जब पौधे को उखाड़ा और मगरमच्छ को बड़ा आश्चर्य हुआ जब उसने देखा कि ज़मीन के नीचे आलू पड़े हुए थे। लोमड़ी जोर से हंसी और आलू खा ली, लेकिन मगरमच्छ बहुत नाराज हुआ। उसके बाद उन्होंने नारियल उगाया तो लोमड़ी ने कहा कि डिसाइड कर लो कि तुम कौन सा भाग लेना चाहोगे, बाहर का भाग या अंदर का भाग। तो मगरमच्छ अचानक नाराज हो गया और उसने कहा कि इसके अंदर ज़रूर कुछ कड़क भाग होगा, मुझे बाहर का हिस्सा चाहिए, मैं बाहर का भाग खाऊंगा। जब उन्होंने नारियल को काटा तो देखा कि अंदर का हिस्सा ठंडा, गूदेदार और पानी वाला है और बाहर सिर्फ कड़क भूसा है। वह बहुत नाराज हुआ। अब लोमड़ी हंसी और नारियल खा ली। अंत में लोमड़ी ने यह डिसाइड किया कि गन्ना उगाएंगे। वो बस मगरमच्छ को कहने वाला ही था कि तुम जड़ और पत्ते दोनों रख लो और मुझे बचा कुचा हिस्सा दे दो। अब हम हर चीज़ शेयर करेंगे या बांटेंगे। मगरमच्छ ने कहा। उस दिन से मगरमच्छ और लोमड़ी के पास बहुत सारा खाना था और वे लोग हमेशा खुशी खुशी रहने लगे।
तो बच्चों, हमने इस लेसन में देखा कि हमें अपना खाना, हमें अपना सामान दूसरों के साथ शेयर करना चाहिए, हमें अपना खाना बांटकर खाना चाहिए और क्योंकि कहा भी गया है कि sharing is caring. Thank you, have a great day.